जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 मई और 14 मई के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर कैसा होगा, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, शिक्षा कैसी होगी, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, कार्य क्षेत्र, सभी के बारे में हम जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों के योग, तिथि, नक्षत्रों के बारे में। 13 मई की बात करते हैं। 13 मई कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है जो कि सुबह 6 बजे तक रहेगी। उसके बाद सप्तमी शुरू हो जाएगी। इस दिन श्रवण नक्षत्र रहेगा पूरा दिन। शुक्ल नाम का योग बन रहा है, ये बुधवार का दिन है। सूर्य मेष राशि में है, कृतिका नक्षत्र में, और चंद्रमा मकर राशि में है। इस दिन पूरा दिन जो है रवि योग बनेगा और इस दिन कोई भी अभिजीत मुहूर्त नहीं है। 14 मई की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि सुबह छह बजकर इक्यावन मिनट तक, उसके बाद अष्टमी शुरू हो जाएगी। श्रवण नक्षत्र है सुबह छह बजकर तेईस मिनट तक, उसके बाद घनिष्ठ नक्षत्र लग जाएगा। ब्रह्म नाम का योग बन रहा है, ये गुरुवार का दिन है। सूर्य शाम साढ़े पाँच बजे तक मेष राशि में रहेंगे, कृतिका नक्षत्र में। उसके बाद सूर्य का गोचर होगा, सूर्य राशि परिवर्तित करेंगे और मेष से निकलकर वृषभ राशि में चले जाएंगे। चंद्रमा भी शाम साढ़े सात बजे तक मकर राशि में रहेंगे, उसके बाद कुंभ राशि में जाएंगे। इस दिन में पूरा दिन रवि योग रहेगा और इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो है सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। इसके अलावा तीन और ऐसे परिवर्तन ग्रहों में होने वाले हैं। 13 मई को शुक्र, जो कि वृषभ राशि में विराजमान है अपनी राशि में बुध के साथ, वो वक्री हो जाएंगे। और 14 मई को गुरु बृहस्पति मकर राशि में विराजमान है, जो शनि की राशि है, वो भी वक्री हो जाएंगे। शनि 11 मई को वक्री हो चुके हैं और 14 मई शाम को सूर्य का राशि परिवर्तन भी होगा। सूर्य भी राशि परिवर्तित करके शुक्र के साथ चले जाएंगे, जहां वक्री होकर शुक्र बैठे हैं। तो ये जो ग्रहों की स्थिति है काफ़ी उथल पुथल मचाने वाली है। तो इन सभी चीज़ों का इन दो दिनों में आपके ऊपर कन्या राशि के लोगों के लिए कैसा प्रभाव होगा, चलिए हम जानते हैं। अगर चंद्रमा की स्थिति देखें तो चंद्रमा आपके पंचम भाव में होंगे दोनों ही दिन। पंचम भाव बुद्धि का भाव है, इंटेलिजेंसी का भाव है। तो ये जो चंद्रमा की स्थिति है ये काफ़ी अच्छी आपके लिए साबित होगी, क्योंकि यहाँ गुरु भी विराजमान है, गुरु भी वक्री हो जाएंगे 14 को और शनि यहाँ वक्री हो चुके हैं। तो पंचम भाव में चंद्रमा की स्थिति आपकी स्थितियों में सुधार करती हुई नजर आएगी।
आप आध्यात्मिक चीज़ों की तरफ ज़्यादा रुचि लेंगे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, पूजा पाठ में रुचि बढ़ेगी। मानसिक रूप से आप खुद को काफ़ी मजबूत पाएंगे, साहस आपके अंदर आएगा। इस राशि के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। अपनी शिक्षा पर ज़्यादा वो फोकस कर पाएंगे। चंद्रमा की ये स्थिति आपकी बुद्धि को बढ़ाएगी, मानसिक रूप से आपको स्वस्थ रखेगी। इस समय कन्या राशि के लोगों के सामने कुछ अच्छे अवसर आ सकते हैं जिनको लेकर वो काफ़ी उत्साहित रह सकते हैं और अपने कार्यस्थल पर आपको अपने लक्ष्यों तक पहुंचने में सफलता मिलेगी। ये समय आपके कार्यों में रचनात्मक लाने का भी है। आपके कार्यों में रचनात्मक आएगी जिससे आपका प्रदर्शन और बढ़िया होगा, सराहनीय होगा। आप अपने घर की साज सजावट पर भी ध्यान देंगे, घर को एक नया रूप देना चाहेंगे। इससे आपको अपनी ज़िंदगी में कुछ नएपन का एहसास होगा। घर में किए गए ये परिवर्तन आपके अंदर के परिवर्तन को भी दर्शाएंगे, क्योंकि ये आपके अंदर एक पॉजिटिविटी को लेकर आएंगे। देखिए, एक बात का ध्यान रखें, सजावट के लिए केवल वो ही सामान खरीदें जिसकी आपको ज़रूरत है। यहाँ भी आपको फिजूल खर्ची से ज़रूर बचना होगा। आपके परिवार का कोई सदस्य आपको कोई खुशखबरी दे सकता है। खुशखबरी मिलने का प्रबल संकेत 13 मई को बना हुआ है, जिससे आपके आसपास का वातावरण भी सकारात्मक हो जाएगा। ये समय सभी लोगों के साथ खुशी मनाने का है जो हमेशा आपकी खुशियों में भी शामिल रहते हैं। उन लोगों के साथ मिलकर खुशी मनाएं और अपनों पर प्यार न्यौछावर करके उन्हें एक अनोखा एहसास दिलाने की कोशिश आप कर सकते हैं। आपकी जो दिनचर्या है वो सुचारू रूप से चलती रहेगी। अपने कामकाजी ज़िंदगी में आप अधिक बदलाव महसूस नहीं करेंगे, लेकिन इस वजह से अपने काम को बोरियत भरा बिल्कुल ना समझें। जिस राह पर आप चल रहे हैं उसी राह पर चलते रहना है, क्योंकि ये सही रास्ता है और इससे जाकर आपको लाभ भी मिलेगा। रास्ते में आने वाली छोटी मोटी परेशानियों से बिल्कुल नहीं घबराना है। अगर आप व्यवसाय करते हैं तो व्यवसाय में आपको सफलता मिलती हुई नजर आएगी। कोई ऐसी बात जो आपको गर्व और उत्साह से भर देगी, ऐसी बात भी आपको पता चलेगी। ये जो समय है ये आपके लिए उन्नति लेने का, उन्नति लाने का समय है। आपको ये एहसास होगा कि आपने सही समय पर जो सही कदम उठाए हैं और जो बात आपके काम की आती है तो आप घबराते भी नहीं हैं। तो ये बातें आपको बड़ा खुश करके रखेंगी। तो ऐसे समय का लाभ आपको उठाना है। आज ऐसी स्थिति भी हो सकती है कहीं कुछ लोगों के साथ कि एक हाथ से आया और दूसरे हाथ से गया। अच्छी कमाई तो हुई लेकिन अचानक से खर्चा भी आ गया और आप चिंता में पड़ जाएंगे। इसका मतलब अच्छे के साथ कुछ कड़वे का स्वाद भी लेना पड़ेगा। तो बस किसी तरह से संतुलन बनाकर रखना है अकाउंट पर। कम से कम ऐसे संतुलन बनाना है कि घाटा ना हो। कुछ आपके जो पेंडिंग बिल पड़े हुए थे उन चीज़ों को चुकाने का आप प्रयास करेंगे और भविष्य में कुछ आमदनी के नए उपायों की भी आज आप खोज कर सकते हैं इन दो दिनों में। हालांकि किसी भी मामले में जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेना है। जो भी फैसला लेना है वो सोच समझ कर ही आपको लेना है। संभल कर कोई भी कदम उठाएंगे तो वो कदम आपके लिए अच्छा ही होगा, वो कदम आपके जीवन में खुशियां लेकर ही आएगा। इसलिए जो भी कदम उठाना है सोच समझ कर ही उठाना है। ये दो दिन आपके लिए रुका हुआ पैसा वापस लाने के लिए भी अच्छा है। ज़्यादातर मामलों में इन दोनों ही दिनों में आप खुद को भाग्यशाली महसूस करेंगे। इस राशि के जो जातक किसी संसाधन, किसी रिसर्च से जुड़े हुए हैं, वैज्ञानिक हैं, तो उन्हें कोई बड़ी सफलता मिल सकती है। इस समय आप अपने विचारों को दूसरों के ऊपर जाहिर करेंगे और अपने बातों से लोगों को सहमत करते हुए नजर आएंगे। ये एक बड़ी अच्छी आपके लिए एक पॉजिटिव चीज़ रहेगी। और देखिए, जिन लोगों से आपकी कभी-कभी मुलाकात होती है तो उनसे बातचीत करके संपर्क, उनके संपर्क में आने के लिए दो दिन अच्छे हैं। आपके अंदर शांति का वास होगा और घर में भी अच्छा माहौल बना पाने में आप कामयाब रहेंगे। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे सावधानी रखनी है। एक तो अगर किसी बात को लेकर आपके अंदर जिद्दी रवैया आ जाता है या अड़ियल रवैया आ जाता है तो उससे आपको बचना है, वरना वो आपके समय की बर्बादी कराएगा, परिवार में भी माहौल को कटुता ले आएगा। गलतफहमी या कोई गलत संदेश, ऐसी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, किसी की बातों में नहीं आना है। इसके अलावा कोई व्यक्ति आपको कुछ बीमे से जुड़े विषयों पर बातें बता सकता है, तो उस मामले में अगर आपको कोई फैसला लेना है कुछ निवेश करने के लिए तो सोच समझ कर लेना है। पारिवारिक जीवन की बात करते हैं और प्रेम संबंध की, तो ये दोनों ही दिन नए रिश्तों का, मौजूदा वाले रिश्तों को ठीक करने का और बहुत अच्छा समय है। आपका जो बातें होंगी वो प्रभावशाली होंगी और अगर कोई पुराना रिश्ता है और उसमें कुछ खटास चल रही थी तो उन सभी समस्याओं को सुलझाने में संकोच बिल्कुल नहीं करना है। इन दो दिनों में आप अपनी हर समस्या को सुलझा सकते हैं। व्यवसाय करने वाले लोगों को कुछ बड़ी योजनाएं मिल सकती हैं और वो व्यक्ति अपने विचारों के जरिए दूसरों का ध्यान आकर्षित कर सकते हैं, अपनी योजनाओं को वो लागू कर सकते हैं। किसी भी तरह का अगर आप अपने व्यवसाय में निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो हर चीज़ के बारे में अच्छी तरह से जांच पड़ताल करें, उसके बाद ही निवेश करें। स्वास्थ्य संबंधी अगर आपके हम बात करें तो देखिए, स्वास्थ्य के लिए ये अच्छा आपके लिए दोनों ही दिन अच्छे रहेंगे। आप जो व्यायाम करते हैं, सेहत पर ध्यान देते हैं, वो आपके काम आएंगे। और अच्छे खाने की आदत को बिल्कुल ना भूलें। खान पान पर ध्यान रखेंगे तो स्वास्थ्य अच्छा ही रहेगा। तो स्वास्थ्य के लिए भी दोनों ही दिन ठीक हैं। सूर्य का राशि परिवर्तन भी देखिए यहाँ हो रहा है और सूर्य का राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छा साबित होगा। शुक्र भी वक्री हो चुके हैं और गुरु भी वक्री हो चुके हैं, शनि भी वक्री हो चुके हैं। तो तीन तीन ग्रह वक्री हैं इस अवस्था में, तो आपके लिए स्थितियाँ बहुत हद तक अच्छी हैं, उनका लाभ आपको ज़रूर मिलेगा। और सूर्य तो आपके भाग्य भाव में आए हैं, तो भाग्य को बढ़ाने वाले यहाँ मौजूद रहेंगे। लेकिन फिर भी सूर्य के उपाय आपको ज़रूर करने चाहिए। सूर्य के उपाय आप करें, आप सूर्यदेव को जल प्रतिदिन अर्पित करें, जिससे सूर्य का प्रभाव जो है वो काफ़ी पॉजिटिव हो और आपके भाग्य को पूरा सपोर्ट मिल सके। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।